दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 4 October की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सबसे तेज सत्ताईस हज़ार इंटरनेशनल रन बनाने वाले खिलाड़ी बने हैं? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम को हाल ही में कहाँ उद्घाटन किया गया? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? दुबई में, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू है, I S S F junior 25 metre pistol में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता? सही आंसर रहेगा दिव्यांशी ने, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पीएम मोदी ने किस राज्य में चार बायोगैस यूनिट का अनावरण किया? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम में, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, नीति आयोग ने हाल ही में महिला उद्यमिता मंच की शुरुआत किस राज्य के साथ की है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा तेलंगाना, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पीएम मोदी ने धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान की शुरुआत किस राज्य में की? राइट आंसर रहेगा झारखंड में, यानी कि B is the right answer. अब देखिए, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट को अलग-अलग सब्जेक्ट की PDF लेनी है और बहुत सारे सब्जेक्ट को पूरे सभी सब्जेक्ट की PDF लेनी है। सिंपल सा तरीका है, ये नंबर नोट करिए और इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप पर मैसेज करिए। मैसेज में कोई भी हाय हेलो नहीं लिखेगा। आपको अगर करंट अफेयर की PDF लेनी है तो सर मुझे करंट अफेयर की PDF लेनी है, इस प्रकार से मैसेज लिखिए। अगर आपको ऑल सब्जेक्ट की PDF लिखनी है, लेनी है तो आपको डायरेक्ट मैसेज करना है, सर मुझे मास्टर PDF लेनी है। सिर्फ इतना करना है। अलग-अलग PDF लोगे तो सात सौ रुपये की PDF पड़ेगी और एक साथ सारी PDF लोगे तो अभी एक सौ अस्सी लिखा है बट अभी भी हमारा प्राइस चेंज नहीं हुआ, वन सेवेंटी रुपीज़ में ये PDF मिल जाएगी। एक दो दिन से फिर ये वन एट्टी की हो जाएगी।
छठा क्वेश्चन है, हाल ही में सातवें राष्ट्रीय पोषण माह 2024 का समापन समारोह किस स्थान पर आयोजित किया गया? छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रांची, झारखंड, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, 28 फरवरी 2025 को पचासवें सीजर पुरस्कार में मानद सीजर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर रहेगा जूलिया रॉबर्ट्स को, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने यूएपीए प्रतिबंधों के लिए कितने दिनों की समय सीमा अनिवार्य की है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों चौदह दिन की, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में भारत ने बांग्लादेश को हराकर लगातार कौन सी भी टेस्ट सीरीज जीती? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवीं, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों दो से आठ अक्टूबर, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। ग्यारहवा क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर Ayush medical value travel summit 2024 का आयोजन किया गया? सेशन आपको अच्छा लगे प्यारे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और शेयर किया करें अपने दोस्तों के साथ में। ये वीडियो साढ़े छः बजे आती है only top study YouTube channel पर। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को रेगुलर फॉलो फॉलो करिए, इसमें आपको सारे करंट अफेयर मिल जाया करेंगे। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मुंबई में, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा कला के क्षेत्र में स्वर्गीय वासुदेव गायतोंडे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लक्ष्मण श्रेष्ठ को, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्लाउडिया सिनेबाम ने किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा मैक्सिको, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ICC women's T twenty world cup 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, यानी कि राइट आंसर ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में भारत ने किस देश से आयातित इस्पात पर एंटी डंपिंग जांच शुरू की है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चीन, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में किसने आर आई एन एल में सी एम डी का अतिरिक्त प्रभार संभाला है? सिक्सटीन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों ए के सक्सेना, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत कहाँ यूरेन यूरेनेवल 2024 रक्षा प्रदर्शनी में भाग लेगा? राइट आंसर रहेगा फ्रांस, यानी कि B is the right answer. Question number eighteen है, हाल ही में कहाँ बापू टावर का लोकार्पण किया गया है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों बिहार में, यानी कि A is the right answer. Question number nineteen है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ जमैका मार्ग का उद्घाटन किया है? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों दिल्ली में, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, हाल ही में किस देश में यूएई के राजदूत के आवास पर हमला किया गया है? सही आंसर रहेगा सूडान, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अब देखिए, ये तो थे हमारे बीस करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतरेस के देश में प्रवेश पर प्रतिबंध लगाया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका सही उत्तर आपको कल की वीडियो में बताया जाएगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, कितने प्रतिशत लोग शहर में रहते हैं? इसमें आपको पाँच सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर है दोस्तों थर्टी वन परसेंट, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाँ, भारत के वैश्विक विनिर्माण केंद्र बनाने की दिशा में शुरू की गई मेक इन इंडिया पहल ने 25 सितंबर 2024 को कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों 10 साल, यानी कि A is the right answer. मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों ने अगर Only Top Study app नहीं डाउनलोड किया, इसको डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी सबसे कम प्राइस में, एक बार विजिट कर लेना है आपको। और अगर आप लोगों ने ये मास्टर PDF नहीं ली है दोस्तों तो आप काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं, क्योंकि दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स का जो हमारा ये संग्रह है इसमें सब कुछ आ गया, ठीक है। इसमें जो सारी चीज़ें आ गई जो स्टूडेंट अलग-अलग जगह से लेने के लिए कोशिश करता रहता है, ये सारी चीज़ें आपको केवल और केवल अभी एक सौ सत्तर में मिल जाएगी, बट एक सौ अस्सी रुपये आप मान के चलिए कि अगर आप आज कल में नहीं लेते हैं तो ये PDF एक सौ अस्सी रुपये की हो जाएगी। और अगर आप इन सारी PDF को अलग-अलग से लेंगे तो ये सात सौ रुपये की PDF है, ठीक है। इसमें दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, क्वेश्चन आंसर्स हमने बढ़ा दिया है। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।